क्या आपका भी रिजल्ट शो नहीं हो रहा है? आपने बहुत ट्राई कर लिया, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद हंड्रेड परसेंट आपका रिजल्ट शो होने वाला है। जी हाँ, आपको सिंपली इस वेबसाइट पे आ जाना है जहाँ पर लिखा होगा Subharti D D dot com. तो जैसे आप लोग यहाँ पर आ जाओगे तो सिंपली यहाँ पर थ्री लाइन्स मिलेंगी, इस थ्री लाइन्स पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग यहाँ पर थ्री लाइन्स पे क्लिक करोगे, स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना है। तो जैसे आप लोग यहाँ पर नीचे आ जाओगे, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। हमें क्या चेक करना है, यहाँ पर हमें रिजल्ट चेक करना है। तो सिंपली यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके के इंटरफेस काफ़ी सारे नज़र आ रहे हैं। तो यहाँ पर हमें इस तरीके के यहाँ पर रिजल्ट वाला सेक्शन मिल जाता है। तो सबसे पहले बता दूं, अगर आप लोग रिजल्ट चेक करना चाहते हो, अगर आप पुराने स्टूडेंट हो, अगर आपका थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ यानी कि इनमें से कोई भी सेमेस्टर चल रहा है, तो आप फर्स्ट ऑप्शन चॉइस करेंगे, यानी कि स्टूडेंट लॉगिन। लेकिन मैं ये कहता हूँ आप फर्स्ट सेमेस्टर है या सेकंड सेमेस्टर है, तब आप यहाँ पर स्टूडेंट लॉगिन सी दो हज़ार बाईस ए दो हज़ार बाईस टू थ्री यानी कि ट्वेंटी थ्री, तो आप लोग ये सेक्शन चूज करेंगे, यानी कि 2022 और 2023 के जो भी एग्जाम है वो यहाँ पर सभी का रिजल्ट शो होने वाला है। लेकिन अगर आप पुराने स्टूडेंट हैं तो फर्स्ट ऑप्शन ही चूज करिएगा। तो सिंपली आप अगर नए हैं तो सिंपली मैं यहाँ पर सेकंड वाला ऑप्शन चूज कर लेता हूँ, यानी कि मुझे फर्स्ट या फिर सेकंड का रिजल्ट चेक करना है। तो जैसे आप लोग यहाँ पर चेक करने के लिए जाओगे तो सिंपली आपको यहाँ पर चेक करने के लिए करना क्या है, सबसे पहले आपको इनरोलमेंट नंबर डाल देना है। इनरोलमेंट नंबर डालने के बाद आपका जो पासवर्ड है वो क्या होगा, आपका जो पासवर्ड है वो होगा आपकी डेट ऑफ बर्थ। तो देखिए डेट ऑफ बर्थ कुछ इस तरीके से, जैसे कि जीरो एक जीरो तीन वन नाइन नाइन सिक्स स्लैश है बीच में, तो ये स्लैश नहीं आएगा, इस तरीके से आपकी डेट ऑफ बर्थ हो जाएगी जीरो एक जीरो तीन वन नाइन नाइन सिक्स। तो यहाँ पर इन्होंने एक डेमो की तरह भी दिखा रखा है कि ये पासवर्ड होने वाला है। तो कुछ इस तरीके से आपको सिंपली इनरोलमेंट नंबर डाल देना है यहाँ पर। जैसे आप लोग यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर डाल दोगे, उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल लेनी, जो भी डेट ऑफ बर्थ है। तो जैसे आप लोग डेट ऑफ बर्थ डाल दोगे उसके बाद लॉगिन करना है, और लॉगिन करने के बाद बिल्कुल आसानी से आप लोग यहाँ पर रिजल्ट चेक कर पाएंगे। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसे लगी। अगर और भी कोई डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।